नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे news channel ten news network में। मैं हूं आपके साथ हिमांशु शर्मा। जैसा कि आप जानते हैं, हम तमाम तरीके से बातचीत कर रहे हैं कि RWA जो पदाधिकारी हैं उनसे बातचीत करके हम ये देख रहे हैं कि तमाम सेक्टरों में किस तरीके की समस्याएं प्राधिकरण के तौर पर हों या पुलिस प्रशासन के तौर पर हों या फिर क्या सुविधाएं उन्हें उनकी तरफ से मिल रही है, इन सारी चीज़ों के बारे में बातचीत कर रहे हैं। आ, मेरे साथ सेक्टर 48 जो कार्यकारिणी है उसके जो पदाधिकारी हैं वो यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे कि क्या कुछ RWA को देखते हुए समस्याएं या सुविधाएं जो हैं वो सेक्टर के अंतर्गत मौजूद है। जी सर।
हाँ, समस्याओं में तो इस सेक्टर की जो सबसे बड़ी समस्या है वो हमारी अतिक्रमण की है। सेक्टर इस पूरी तरीके से अतिक्रमित है और जिसके बारे में हमने प्राधिकरण को बार बार सूचित किया है और एनजीटी में मुकदमा भी जीते हुए हैं। उसके बावजूद अरबों रुपए की भूमि जो है वो एंक्रोचमेंट में है और प्राधिकरण उसके ऊपर कोई भी कारगर कार्रवाई नहीं कर रहा है। लगातार फोटो, वीडियोस, टाइम स्टैम्प में हम भेजते रहे हैं और अभी भी अभी भी आजकल भी वो अनवरत जारी है। प्राधिकरण इसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है। ये हमारे सेक्टर की आज की डेट में सबसे बड़ी समस्या है। बाकी छोटी मोटी समस्याएं तो हम सेक्टरवासी मिलकर के आपस में अपना पैसे इकट्ठा करके हम करते रहते हैं। पिछले चार पाँच साल में सेक्टर का जो स्वरूप बदला है वो RWA BCD के अस्तित्व में आने के बाद उसके द्वारा किए गए जनहित के विकास कार्यों की वजह से उसमें सेक्टर में आशातीत परिवर्तन आया है।
हमारे साथ पवन गोयल जी थे जो कि RWA सेक्टर 48 के प्रेसिडेंट हैं। आगे भी हम बातचीत करेंगे। सर, आप किस तरीके से देखते हैं समस्याओं को, चाहे वो प्राधिकरण के तौर पर हो, पुलिस प्रशासन के तौर पर हो? जी, अपना इंट्रो लेते हो।
देखिए साहब, मेरा नाम संदीप जिंदल है और मैं यहाँ जनरल सेक्रेटरी हूँ और हमारे साथ प्रेम शर्मा जी भी जुड़े हुए हैं, आप सेक्रेटरी हैं RWA के। और आज का दिन समस्याओं के लिए जहाँ तक बताया वो पवन जी ने बता दिया है, लेकिन आज का दिन हमारा राममय दिन है और हम केवल राम का ही कार्य कर रहे हैं। समस्याओं के लिए तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है, आज समस्या सुधारने का समय है।
जी।
और देश ने 500 वर्ष की समस्या इतनी बड़ी सुधारी है तो ये समस्याएं ज़िंदगी भर चलती रहेंगी। आज केवल राममय का है।
जी, पुलिस प्रशासन की ओर से जब सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सुरक्षा जो अगर मैं पहले 10 साल से कंपेयर करूं तो लगभग 20 गुना बेहतर है, पिछले 5 साल से कंपेयर करूं तो 10 गुना बेहतर है और पिछले 2 साल से कंपेयर करूं तो 2 गुना बेहतर है। तो बेहतरी पर है, समस्या रहेंगी। पुलिस का हमेशा सहयोग रहता है। यहाँ पर जो रात को जो सारी उनकी जो गश्त है वो लगती रहती है। और प्रॉब्लम तो है क्योंकि पूरा सेक्टर खुला हुआ है चारों तरफ से, बहुत बड़ा सेक्टर है, चारों तरफ से खुला हुआ है, तो एनक्रोचमेंट और इनग्रेस होता रहता है सबका, तो दैट इज़ अ प्रॉब्लम.
जी।
और कहीं ना कहीं चोरी चकारी कुछ ना कुछ ऊंच नीच होती रहती है।
जी।
तो और उसमें खासकर इंडिविजुअल घरों की चोरी के साथ साथ जो राष्ट्रीय संपत्ति और जो Noida अथॉरिटी की संपत्ति है, जैसे बाउंड्री वॉल है, बिजली के खंभे हैं, उन सब की भी चोरी होती रहती है।
इसके अलावा यदि मैं बात करूँ कि हालाँकि Noida के अंतर्गत ये काफ़ी देखने को मिल रहा है, जो कुत्तों की समस्या है वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है, तो क्या इस सेक्टर में भी ये है?
अत्यंत गंभीर समस्या है। मेरे ख्याल से कोई भी दिन ऐसा नहीं जाता है हफ्ते के अंदर एक दो केसेस डॉग बाइटिंग के होते रहते हैं और उसका जो सबसे बड़ा शिकार है वो डिलीवरी बॉयज़ हैं, मेड्स हैं, ड्राइवर्स हैं, वो बहुत बड़ा शिकार है और हमारे घरों के बच्चे। तो उसके लिए सरकार को तो शीघ्र अतिशीघ्र कोई ना कोई नियम निकालना चाहिए। नियम के साथ साथ उसका अनुपालन होना चाहिए।
जी, आप क्या कुछ सोचते हैं सर, किस तरीके से आप सेक्टर 48 को देखते हैं सुरक्षा की निगाहों से या प्राधिकरण की अगर बात करूं तो उसके तौर पर अगर कोई समस्या या फिर एक्स वाई जेड, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
साफ सफाई को लेके तो पहले से बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है हमारे सेक्टर में डे बाय डे, लेकिन फिर भी जो रह जाता है हमारे फॉलोअप के बाद वो हो जाता है। वो हॉर्टिकल्चर को लेके भी यहाँ बागवानी हमारे जो पार्क वगैरह बड़े अच्छे से मेंटेन करे हुए हैं Noida अथॉरिटी ने।
इसके अलावा सर यदि देखा जाए कि सेक्टर की जो व्यवस्थाएं जिस तरीके से दी जा रही हैं, बिजली की बिजली हो, क्योंकि नगर निगम का कार्य भी प्राधिकरण कर रहा है, बिजली और पानी को देखते हुए किस तरीके के हालात सेक्टर?
बिजली का ऐसा है कि हमारे सेक्टर में बहुत ज़्यादा पेड़ हैं, प्रूनिंग की लगातार ज़रूरत होती है, लेकिन अथॉरिटी उसको हमें करने नहीं देती और अपनी टीम भेजती नहीं यहाँ पे। हमारा लगातार फॉलोअप होने के बावजूद भी आए दिन शटडाउन होता रहता है, क्योंकि पेड़ों की शाखाएं जो है बिजली के तारों में घुसी रहती है। हम कभी अपनी तरफ से RWA के कर्मचारी को लगा के उसको काम करवाते हैं, कभी Noida अथॉरिटी को पंद्रह बार बोलते हैं तो एक बार कोई उनका अधिकारी आके उसको देखता है और थोड़ा बहुत प्रूनिंग करता है, फिर अगले महीने से वही समस्या शुरू हो जाती है। तो शटडाउन इस वजह से ज़्यादा होता है, पेड़ों की वजह से।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ RWA पदाधिकारी थे सेक्टर 48 के, जिनसे हमने बातचीत की और क्या कुछ समस्याएं हैं इन्होंने साफ तौर पर हमारे सामने रखी हैं। Noida अथॉरिटी से हमारा भी अनुरोध है कि यहाँ के जो निवासी हैं, सेक्टरवासी हैं, RWA के अंतर्गत, क्योंकि ये पूरे सेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि इनके जो समस्याएं हैं उन्हें उठाने के लिए जब हम यहाँ आए हैं तो मेरा आपसे भी अनुरोध है, यदि आप Noida अथॉरिटी से मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप भी इन समस्याओं पर जरूर रुख करें। मैं आप देख रहे थे Ten News नेटवर्क, मैं हूं आपके साथ हिमांशु शर्मा। 10 बड़ी खबरों के लिए पढ़ते रहिए अट्टा चौक डॉट कॉम।